नमस्कार, Dr Ravi Godse Lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए पेंसिल्वेनिया से। ऐसी दरख्वास्त आई थी कि Covid 19 और अमेरिका के जो चुनाव है अगले हफ्ते आठ दिन में, उसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए कि क्या कोविड कितना अहम है। लोग कर लो बात, कोविड अहम ही नहीं, कोविड ये एक ही मुद्दा है हमारे चुनावों में। मैं कोविड के बगैर हमारे चुनाव बोलो कि गन्ने का रस जिसमें अदरक ना हो और गन्ना भी ना हो, सिर्फ हाथ गिलास पकड़े बैठे रहो। तो अभी देखते हैं कि किस चीज़ पे बहस चल रही है। अभी रिपब्लिकन के बारे में डेमोक्रेट्स कहते हैं कि आपने इसे अच्छी तरह से मैनेज नहीं किया, आपने मास्क पे ज़्यादा जोर देना चाहिए था, आपने लॉकडाउन और ज़ोर से कर देना चाहिए था, आपकी वजह से, आपकी लापरवाही से ज़्यादा लोग मर गए अमेरिका में और केसेस भी बढ़ रहे हैं, आपसे ये कंट्रोल हुआ नहीं, ऐसा डेमोक्रेट रिपब्लिकन को बोल रहे हैं। रिपब्लिकन कह रहे हैं कि देखो, आप कह रहे थे हमने अच्छा नहीं किया क्योंकि यूरोप ने कितना अच्छा किया, सब लॉकडाउन करके सब तोड़ दिया, सब खोल दिया। अभी क्या हुआ है, जर्मनी में क्या हुआ है, फ्रांस में क्या हुआ है? अगर लॉकडाउन के बगैर या साथ में केसेस आने वाले ही है तो फिर लॉकडाउन करने की क्या ज़रूरत है? आप क्या बात करते हो? कैसा है, क्या क्या झंडे गाड़ दिए है यूरोप ने हमसे ज़्यादा। दूसरे रिपब्लिकन ये बात करते हैं, वो कहते हैं कि चाइना से जब लोग आ रहे थे, करीबन 15 जनवरी को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऐसा कहा था कि ह्यूमन से ह्यूमन, आदमी टू आदमी संसर्ग संभाव्य नहीं है कोविड का। उसके बावजूद भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने चाइना से पूरा ट्रैवल बंद कर दिया था 30 जनवरी को। और तब डेमोक्रेट लोगों ने रिपब्लिकन को कहा था कि आप रेसिस्ट हो, आपको चाइना अच्छा नहीं लगता, इसलिए आपने ये बंद किया है। अभी रिपब्लिकन कहते हैं कि आप कहते हो कि हमने सब गलत किया, तो आप क्या सही करते वो बताओ ना, पॉइंट बाय पॉइंट बोलो कि हमने जो नहीं किया वो ऐसा आप क्या करते थे। रिपब्लिकन का मानना है कि डेमोक्रेट्स ने इस डर के वजह से कि ताकि उनको कोई रेसिस्ट ना बोले, ये चाइना का जो बॉर्डर बंद किया उसके लिए वो और एक महीना रुकते थे, हजारों लाखों लोग चाइना से यूएस में आ चुके होते तब तक, और और फैल जाता और, और काफ़ी लोग मर जाते थे, ऐसा रिपब्लिकन का कहना है। और देखो अभी क्या है कि अमेरिका का मृत्यु दर तो ज़्यादा था शुरू में, अभी ठीक है, लेकिन अमेरिका के जो बहुत सारे लोग मरे वो तो बहुत, उसको कोई हानि, बहुत ही हानि हुई है।
लेकिन अमेरिका का कहना है कि अमेरिका के जो ओल्ड पीपल होम होते हैं, जो नर्सिंग होम्स होते हैं, उसमें ऐसा आवाम होता है जो दुनिया के किसी भी छोटे से चिल्लर देश में वो लोग पहले ही मर जाते थे पाँच दस साल पहले। हमारी हेल्थ सिस्टम इतनी मजबूत है, इसके वजह से वो लोग जिंदा थे इतने मेडिसिन पे, तो वो बहुत ही वल्नरेबल थे, उसके वजह से वो मर गए। डेमोक्रेट्स लोग क्या कहते हैं कि ट्रंप साहब ने मास्क पे ज़्यादा जोर देना चाहिए था, क्योंकि वो सिंपल है, अपने हाथ में है। अगर वो मास्क पे ज़्यादा जोर देते, अपना एग्जाम्पल डाल देते, तो शायद केसेस कम हो सकते हैं। ट्रंप साहब का कहना है कि देखो, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन उड़ रहा था हवा में, आपने उसको गोली से नीचे गिरा दिया। क्यों? क्योंकि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की कोई double blind control randomise study नहीं है, which is gold standard. Mask की कौन सी डबल ब्लाइंड कंट्रोल स्टडी है? लेकिन अभी मास्क की स्टडी करेंगे कैसे? क्योंकि वो तो एथिकल नहीं होगा ना आधे लोगों को विदाउट मास्क रखने के लिए। लेकिन ये डेमोक्रेट की बात बराबर है, ये मास्क तो बहुत सस्ते हैं और एक बार डाल दिया और आप भूल गए मास्क डाला है तो ठीक चलता है। तो ट्रंप साहब जरूर मास्क के बारे में और बात कर सकते थे और लोग, उन्होंने कहा तो ज़्यादा पहनते थे। अमेरिका का मूलभूत डिफरेंस क्या है, पूरे पूरे दुनिया से हटके है वो। उनका मूलभूत मुद्दा ये है कि वो लोग नहीं चाहते कि कोई दूसरा उनसे कहे कि आप ये करो, उसमें प्रॉब्लम आता है। और मेरे ख्याल से जो लोग मास्क डालते हैं, अच्छी बात, बहुत अच्छी बात है, मैं बहुत समर्थन करता हूँ उस चीज़ का, लेकिन वो जो लोग मास्क डालते हैं उनको वो खुद से पहनने से बहुत मजा वो दूसरों को पहनाने में आती है। कहता है मेरठ में एक चाचा जी घूम रहे थे दो दिन लोगों को परखने के लिए कि किसने मास्क डाला है किसने मास्क नहीं डाला है। एक लड़के ने उनसे कहा, चाचा जी आपने पतलून ही नहीं पहनी है, बिना पतलून के दो दिन मेरठ में फेर आ, दो दिन मेरठ में घूम रहे हो लोगों के मास्क देखते हुए। तो इसके वजह से ये यूएस में थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। तो अभी वैक्सीन की बात हो रही है, तो ये वैक्सीन शायद सेफ नहीं होगी। तो डेमोक्रेट्स कह रहे हैं आप राजनीतिक मुद्दे के लिए ये वैक्सीन को जो रश कर रहे हैं और वो शायद सेफ नहीं होगी, सुरक्षित नहीं होगी। रिपब्लिकन कह रहे हैं कि अगर ये सेफ है, अगर ये सुरक्षित है, तो आप राजनीति के लिए अगर उसको खारिज कर रहे हैं तो आप लोगों को मार रहे हैं। जिस वैक्सीन से पूरे सिर्फ यूएस के नहीं दुनिया के लोगों को मार रहे हैं, क्योंकि वो सुरक्षित वैक्सीन शायद लोगों तक पहुंची भी तो लोग लेंगे नहीं। और रिपब्लिकन का कहना ये है कि अगर दूसरा कोई हाथ, दूसरा कोई डेमोक्रेट एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन होता तो रिपब्लिकन कह रहे ये वैक्सीन आना संभव ही नहीं था सात आठ महीने में, दो तीन चार साल लग जाते थे। वो डेमोक्रेट लोगों ने टेलीप्रॉम्प्टर पे लिख के आपको पढ़ पढ़ दिखाया होता कि डेमोक्रेट रिपब्लिकन ऐसा कुछ नहीं है, हम सब अमेरिकन है, हम सब एक दूसरे के साथ है, हम एक दूसरे की मदद करेंगे, एक दूसरे को, ये सब चीज़ का मतलब क्या है? मतलब what do we get out of all this meaningless drivel? तो रिपब्लिकन के लिए आप सिर्फ बात करते रहते थे, हमने सात आठ महीने में वैक्सीन ये तो दूसरा कोई कर ही नहीं सकता था, ये रिपब्लिकन कह रहे हैं। तो देखो यूरोप में भी अभी केसेस आए, तो मतलब मूलभूत डिफरेंस क्या है? तो अभी जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि डेमोक्रेट्स कह रहे हैं we still believe in testing, tracing और isolation, and if need be हम लोग लॉकडाउन करेंगे, इकोनॉमी की सोचेंगे नहीं, लोगों की सोचेंगे। तो डेमोक्रेट्स आर मोर पैटर्नलिस्टिक, वो जरा गरीबों की जनता के लिए ज़्यादा बात करते हैं। रिपब्लिकन क्या कह रहे हैं कि देखो अगर आपको कोई कहता है आप एक चोर के साथ, कोरोना के चोर के साथ आपको जूझना है, तो आपने किसी ने एडवाइस दिया है कि खुद के कान के नीचे तीन तमाचे मारो और बाद में चोर से जाके लड़ो। तीन चार बार ये होने के बाद आप पूछेंगे ना, भैया हम खुद को तमाचे क्यों मार रहे हैं, जाके चोरों से लड़ते हैं ना सीधा, ये क्या बात है, ये कहाँ का स्टडी है, ये क्यों मार रहे हैं खुद को? तो रिपब्लिकन बोले इसे कुछ होता नहीं है लॉकडाउन तमाचे मारने से, जो लड़ते हैं जिनको होना है होने दो, उनको बरामद करेंगे, मोनोक्लोनल देके, वैक्सीन देके। ये मोनोक्लोनल और वैक्सीन को डेमोक्रेट लोगों ने राजनीतिक के लिए आ, बंद किया है, ऐसा रिपब्लिकन कहते हैं। तो वो कह रहे हैं हम खोल देंगे, जो होगा देखा जाएगा। डेमोक्रेट कह रहे हैं शायद हम बंद कर देंगे। ऐसा ही दोनों का मूलभूत डिफरेंस है और आठ दिन में पता चल जाएगा। अगर बाइडन साहब जीत जाते हैं तो वो ट्रंप साहब को कहेंगे, कफस में मुझसे रुदादे चमन सुनाना न डर ए हमदम, गिरी है कल जिस पे बिजली वो मेरा आशिया क्यों हो। और ट्रंप साहब जीत गए तो वो क्या कहेंगे, किया गम ख्वार ने रुसवा लगे आग इस मोहब्बत को, न लाए जो ताप गम की वो मेरा राजना क्यों हो। तो अभी आप मुझसे पूछेंगे कि हम मुझे क्या लगता है क्या होगा। देखो दोनों साइड आए तो दोनों की काफ़ी वैलिड वैलिड चीज़ है। मेरे ख्याल से अमेरिकन लोगों की सोच विचार ऐसी है कि कोई हमें ना कहे ये करे वो करे, वो मुकाबला करेंगे, शायद गलत हो लेकिन वो मुकाबला करने में उनकी दिलचस्पी ज़्यादा है। तो मेरे ख्याल से आ, रिपब्लिकन वापस इलेक्शन जीत जाएंगे 3 नवंबर को। ये ऐसा मुझे मेरा मानना है। Lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए Dr Ravi Godse.